जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अड्डा 24/7 IAS पर आज इसी टॉपिक के बारे में बात होगी। इस टॉपिक के बारे में क्या आपने अपने स्कूल टाइम में ये टॉपिक के बारे में सुना है कभी? क्या किसी ने आपको समझाया है इसके बारे में? गुड टच क्या होता है, बैड टच क्या होता है? जब हम बच्चे हुआ करते थे, महज दो साल के, चार साल के, पाँच साल के, दस साल के मान लीजिए भी, तो क्या किसी व्यक्ति ने या फिर हमारे स्कूल के किसी टीचर ने भी समझाया था कि बेटा अगर कोई यहाँ छुए तो उससे छूने मत दो, या फिर शरीर के कोई प्राइवेट पार्ट होता है वहाँ टच करे तो टच मत करने दो? आ, क्या बताया था? आ, मेरे नॉलेज में नहीं बताया गया था। मे बी शायद मैं एब्सेंट हूँगा जिस दिन बताया गया हो। मे बी ये स्कूल की जिम्मेदारी बनती है। डेफिनेटली माँ बाप के पास हम आएंगे, लेकिन ये स्कूल की जिम्मेदारी भी बनती है। आज का ये जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है। ये चाइल्ड अब्यूज से रिलेटेड है, सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन से रिलेटेड है, चाइल्ड के सेक्सुअल अब्यूज से रिलेटेड है। ये टॉपिक बहुत सेंसिटिव है। ये एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जो कि अगर बचपन में अगर आपके साथ कुछ गलत गलत व्यवहार हुआ हो, आपके शारीरिक शरीर को कुछ गलत तरीके से लोगों ने टच किया हो, वो जो दर्द है, वो जो किस्सा, वो ताउम्र कभी-कभी हमारे दिमाग में रहता है, हमेशा हमारे दिमाग में रहता है और कहीं ना कहीं हम उभर नहीं पाते हैं उससे, कहीं ना कहीं हम डरने लगते हैं उससे। क्या मैं गलत बोल रहा हूं? नहीं, बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे जूझ रहे हैं और खुल के बात नहीं करते हैं, लेकिन हमें नब्ज पकड़नी पड़ेगी, हमें पीछे चलना पड़ेगा। सबसे पहले चलिए मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, लेकिन वीडियो दिखाने से पहले मैं आप सभी से एक बात कहना चाहता हूं कि सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी अगर आप कर रहे हो ना, तो यार आप लोग बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हो हमारे सोसाइटी में इन सारी चीजों को रोकने के लिए, इन सारी चीजों को अवेयर कराने के लिए, क्योंकि आप क्या बनोगे, सिविल सर्वेंट बनोगे, पब्लिक सर्वेंट बनोगे। तो कॉलेज में रह के अगर तैयारी कर रहे हो यूपीएससी की, या फुल टाइम या जॉब में रह के कर रहे हो, या फिर हस्बैंड घर वाइफ हस्बैंड हो, शादी हो चुकी है लेकिन समझ में नहीं आ रहा, डायरेक्शनलेस है, करें तो क्या करें, मतलब सब कुछ है मेरे पास, फाउंडेशन बैच है, ऑप्शनल है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी डायरेक्शनलेस है, आखिर क्या करें? तो मेंटरशिप का फॉर्म कमेंट सेक्शन में है, उसको भरिए और अपना डाउट लिखिए। हमारी टीम आपके पास पहुंचेगी, मैं कनेक्ट करूंगा आपसे, फिर हम डिसाइड करेंगे कौन सा प्लान आपके लिए बेहतर रहेगा, कैसे आप क्रैक कर सकते हो। और ये मेंटरशिप बहुत जरूरी है, ये डायरेक्शन बहुत जरूरी है इस इतने बड़े जर्नी के लिए। लेकिन पहले इस टॉपिक को समझिए आप। इस टॉपिक को समझने से पहले हम एक वीडियो चलाना चाहते हैं आपके लिए। ये वीडियो है बिहार की इस महिला की, ये वीडियो बहुत वायरल हो रही है। ये महिला जो है बिहार में इन बच्चों को सिखा रही है कि गुड टच क्या होता है, बैड टच क्या होता है। देख रहे हैं, ये सिखा रही हैं, सिखा रही हैं और बच्ची जो है वो रिस्पॉन्ड कर रही है इमीडिएटली, नहीं ये बैड टच है, नहीं ये बैड टच है, ठीक है। ये देखिए बच्चों, सिर्फ और सिर्फ लड़की ही या नहीं, लड़के भी, लड़कों को भी सिखाना बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। या इस बच्चे को इसने गोद में ले रखा है और समझाना बहुत जरूरी है। सोशल मीडिया पर ये सारी तस्वीरें जो हैं वो काफ़ी वायरल हो रही हैं और आ, आ, काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएशन मिल रहा है इनको, क्योंकि बड़े से बड़े स्कूलों में जहाँ पे इतने महंगी महंगी फीस है वहाँ पे ये बेसिक एटिकेट्स भी नहीं समझाए जाते, सिखाए जाते, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। लिटरली ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे घर में ही आसपास में लोग सेक्सुअल अब्यूज़ करते हैं बच्चों को, हमें नहीं पता होता है। हमारे पड़ोसी हमारे बच्चों को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करते हैं, हमें नहीं पता होता है। अगर स्कूल वाले जिम्मेदार ले लें इन चीज़ों का, अगर पढ़ाने लगे इन सारी चीज़ों को, समझाने लगे, तो शायद सेक्सुअल क्राइम जैसी चीज़ें बहुत कम हो, क्योंकि हमें अवेयर हो जाएंगे, हम पहले, बच्चे पहले से अवेयर हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात, दूसरी चीज़ जब हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, जो इन्होंने खुद बोली, कि इन्होंने, ये जो टीचर हैं बिहार की, ये वाले जो टीचर हैं, इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि सबसे पहले मैंने बताने की कोशिश की है, मैंने सबको बताया कि गुड टच क्या होता है, बैड टच क्या होता है। प्राइवेट एरिया में अगर कोई पार्ट में, प्राइवेट पार्ट में अगर कोई टच करे तो उसको टच मत करने दो, ठीक है। लेकिन इनका यह कहना है कि सिर्फ बताने से कुछ नहीं होता। मैंने एक महीना ये एक्सपेरिमेंट किया और उसके बाद फिर मैंने उनसे, उन लोगों से पूछा good touch bad touch, मैं जब उनको टच कर रही थी तो कोई रिएक्शन ही नहीं था, कोई रिस्पॉन्स ही नहीं था। इनका कहने का मतलब यह है कि अगर जब तक हम इनकी प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट्स ना कराएं, मतलब कि अब जैसे इस वीडियो में, जैसे इस वीडियो में ये टीचर छू रही थी प्रॉपर और कैसे बच्चे रिस्पॉन्ड करते हैं, वो जरूरी है, एक्शन जरूरी है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम को तो पता हो गया है कि क्या करना है, लेकिन पेरिफेरल नर्वस सिस्टम तक कैसे बात जाएगी, बच्चे रिएक्ट कैसे करेंगे, जब तक बच्चों को एक्सपेरिमेंट ना कराया जाए, उनको एग्जाम्पल के तौर पे बताया ना जाए, तो बच्चे तुरंत कनेक्ट करेक्ट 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 नहीं कनेक्ट कर लेते हैं। तो अब ये सोल्यूशन क्या है? अब रही बात पेरेंट्स की, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पेरेंट्स अगर स्कूल में ये सारी चीज़ें अगर एक करिकुलर एक्टिविटी में नहीं आ रही हैं तो पेरेंट्स को भी आवाज़ उठानी चाहिए स्कूल के लिए। स्कूल में वो जाएं, टीचर्स को इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करें, जिक्र करें। और पेरेंट्स को भी घर में, जैसे कि बहुत सारे पेरेंट्स हैं जो अपनी बेटियों को, अपने बच्चों को, बेटों को ये सारे संस्कार देते हैं, समझाते हैं, लेकिन बहुत सारे पेरेंट्स नहीं करते हैं, क्योंकि हम स्कूल के ही ऊपर डिपेंड रहते हैं कि स्कूल में जाएगा बच्चा तो अच्छे संस्कार सीखेगा, इतना महंगा स्कूल है, इतना फीस दे रहे हैं, कुछ तो वैल्यू क्रिएट होगी उसमें से। लेकिन स्कूल में जाने के बाद भी हम ये सारी चीज़ें नहीं सीख पा रहे हैं। तो ये गुड टच और बैड टच ये हमारा फाउंडेशन बिल्ड करता है किस चीज की? अवेयर होने की हमारे बॉडी के बारे में। हमारे बॉडी पे हमारा हक है, हमारी बॉडी कितनी सेंसिटिव है, क्योंकि समाज दरिंदों से भरा पड़ा है और वो हमारे इर्द गिर्द हैं, हमारे आसपास ही हैं वो ऐसे दरिंदे, वो ऐसे लोग जो कि बच्चों को अपना शिकार बनाते हैं, बच्चों को अपने हवस का शिकार बनाते हैं और वो आंखें सेकते हैं, हाथ सेकते हैं, अपने मन को सेकते हैं, सिर्फ और सिर्फ बच्चों का शरीर टच करके, बैड टच के द्वारा। अगर ये बच्चों को पहले से पता चल जाए कि बैड टच होता क्या है, तो फिर उनको एक करारा जवाब मिलेगा, उनको उनकी असलियत उनके मुंह पर सामने आ जाएगी, है ना। इसीलिए गुड टच और बैड टच से रिगार्डिंग कई सारे इनिशिएटिव्स भी चले हुए हैं। तो Gravittus करके एक initiative चला हुआ है जहां पर लगभग इन महिलाओं द्वारा चलाया गया initiative 4 से 5 लाख ऐसे students को अवेयर करता है। लेकिन क्या ये आंकड़ा रेलेवेंट मतलब बहुत बड़ा है? नहीं, ये बिल्कुल मिनिस्क्यूल आंकड़ा है। करोड़ों की आबादी में जहां पे सिर्फ करोड़ों बच्चे ही हैं और उनको जानना बहुत जरूरी है। तो ये एक ऐसा initiative है, आप भी initiative ले सकते हैं, हम भी initiative ले सकते हैं, ऐसे बच्चों के जिक्र करके, बच्चों को समझा के, उनके पेरेंट्स को समझा के, स्कूल में जाके हम अवेयरनेस फैला सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अभी रिसेंटली ये मूवी आई थी, आपने देखा होगा, ओ माय गॉड पार्ट 2। ये मूवी ऐसी मूवी है जो कि हम स्कूल्स में, कॉलेजेस में इस मूवी को चला सकते हैं, क्योंकि ये मूवी खुलकर बात करती है सेक्स एजुकेशन पे, ये मूवी खुलकर बात करती है बैड टच, सॉफ्ट टच और रॉन्ग टच के बारे में, गुड टच के बारे में। ये मूवी खुल करके बात करती है सेक्स के बारे में, मास्टरबेशन के बारे में, विमेन्स के पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स के बारे में, मेल के बॉडी पार्ट्स के बारे में, सेक्सुअल इंटरकोर्स के बारे में। ये सारी की सारी चीजें बच्चों को पता होनी चाहिए। जब पता होगी तो सही तरीके से उसका इस्तेमाल करेंगे, सही डायरेक्शन में जाएंगे। नहीं पता होगी चोरी छुपे करेंगे और गलत तरीके से इस्तेमाल करेंगे और फिर एक दिन बदनाम होगा और शायद वो आत्महत्या भी कर सकते हैं। अगर आपने मूवी नहीं देखी तो डेफिनेटली देख लीजिएगा, काफी रेलेवेंट मूवी है, बहुत थॉटफुल मूवी है। लेकिन जो लोग, जो लोग आ, आ, मान लीजिए कि अगर किसी बच्चे के साथ ऐसा होता है तो उसके लिए क्राइम डेफिनेटली बहुत बड़ा क्राइम है। और क्राइम में सबसे पहले क्या कर सकता है? हाँ, सबसे पहले क्राइम क्या है भाई? पॉक्सो एक्ट लगेगा, ठीक है, प्रिवेंशन और protection of children from sexual offences. और ये पॉक्सो एक्ट की धारा अपने आप में बहुत बड़ी धारा है, ठीक है। उसके बाद रिसेंटली अभी क्या हुआ है, जो हमारे कुछ आ, कानून में बदलाव लाने की एक पुरजोर कोशिश की गई है अमित शाह द्वारा, जिसमें आईपीसी जो हमारा बदल के अब होने वाला है, भारतीय न्याय संहिता, जो कि रिप्लेस करेगा हमारे आईपीसी को, इसमें एक प्रोविजन डाला गया है कि कोई भी आ, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि 12 साल से 12 साल या कम की उम्र की लड़की या लड़के के साथ बलात्कार, रेप जैसी संगीन अपराध करता है तो उसको शायद कैपिटल पनिशमेंट, फांसी की सजा मिल सकती है। 16 साल या उससे कम तो 20 साल तक की सजा मिल सकती है या उससे ज्यादा, और 18 साल या उससे कम तक में, मतलब 18 साल तक फिर 10 साल या 20 साल तक की सजा मिल सकती है। ये नए नए अपडेट्स आए हुए हैं ताकि हम क्राइम अगेंस्ट वुमेन को रोका जाए। लेकिन यहां पर हम दोनों जेंडर के बारे में बात करेंगे, चाहे मेल हो गया या फीमेल हो गया। पुरुषों, बच्चों, लड़कों के साथ भी सेक्सुअली एक्सप्लॉयटेशन होते हैं जब वो युवा किशोर अवस्था में होते हैं तो, ठीक है। तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो it should be included in the school curriculum. School में तो होना ही चाहिए। आप में से कितने मानते हैं कमेंट करके बता दीजिए, ताकि उनको एक वाइड स्प्रेड पब्लिसिटी मिले, ताकि चर्चा हो उस बात पे, डिस्कशन हो। पेरेंट्स और टीचर जो है वो रेगुलर कम्युनिकेट करें अपने बच्चों से, है ना। पेरेंट्स और टीचर जब इसको टैबू समझने लगेंगे, जब इसको एक गंदा ख्यालात या फिर इसको स्टीरियोटाइप समझने लगेंगे, तो फिर क्राइम होगा ही होगा। बच्चे झिझकेंगे आपसे बात करने में। तो आप बच्चों को इन चीज़ों के बारे में तभी बता सकते हैं जब आप बच्चों से खुलकर कम्युनिकेट कर पाएंगे, खुलकर बात कर पाएंगे, तभी बच्चे आपकी बात सुनेंगे, ठीक है। और इससे related child development, mental and physical health, दोनों तीनों बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अगर ये चीजें हो रही हैं तो बच्चे का डेवलपमेंट, उसका mental अवेयरनेस, उसकी physical health, ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। और देयरफॉर स्टूडेंट्स जो है वो कंसेप्ट एटलीस्ट समझ पाएंगे गुड टच और बैड टच का, ठीक है। These were the key themes discussed at state level round table conference on child health, development rights using UNICEF association, ठीक है। तो ये एक राज्य स्तर पर भी इसकी चर्चा हो रही है, क्योंकि अब जरूरी है, अब बहुत जरूरी हो चुका है कि हमें अवेयर कराना बच्चों को और पेरेंट्स को भी अवेयर कराना, और हर एक स्कूल में ऐसी बातें, ऐसा करिकुलर एक्टिविटी को ऐड करना। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में ही अगर आपको लगता है कि नहीं सिद्धार्थ भैया का मतलब बढ़िया बढ़िया समझ में आया मुझे, तो आप कमेंट सेक्शन में फॉर्म फिल कर दीजिए और हम लोग फाउंडेशन बैच या फिर प्रीलिम्स से रिलेटेड मेंटोरशिप के लिए हम लोग जुड़ सकते हैं, है ना। क्योंकि आप बदलाव ला सकते हैं जिससे बच्चों की जान जा सकती है, भविष्य अच्छा हो सकता है, भारत गर्व करेगा आप पर। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।